दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे फैनकोड ECS T10 series की जो मैच नंबर 45 खेला जाएगा आज AMD vs CYM के दरमियान में। दोस्तों इस मैच का पूरी डिटेल से हम लोग बात करेंगे और आपको बताएंगे दोस्तों कि AMD और CYM की टीम ने अभी तक इस सीरीज के कितने मैचेस खेले हैं, कितने मैचेस AMD की टीम विन करा है दोस्तों, कितने मैचेस यहाँ पे CYM की टीम विन करते हुए आ रहे हैं और इस सीरीज के खेले गए टोटल मैचेस में कौन से खिलाड़ी ने कितने स्कोर करा है, कौन से नंबर पे बल्लेबाजी कर रहे हैं, यानी कि ओपन कौन से खिलाड़ी करेंगे, फर्स्ट राउंड पे कौन से खिलाड़ी आज करते हुए दिखेंगे। दोस्तों सारे खिलाड़ियों का बैटिंग ऑर्डर के साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कौन से बॉलर यहाँ पे कंप्लीट ओवर बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। दोस्तों कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी सबसे बेस्ट ऑप्शन प्रोवाइड करने वाला हूं, जिसके मदद से आप इस मैच में ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की शानदार टीम तैयार कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आप इस मैच में एक बेहतरीन टीम तैयार करना चाहते हैं तो इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक देखना, ताकि इस मैच से रिलेटेड आपको सारे इंपॉर्टेंट जानकारी मिल पाए और आप एक बेहतरीन टीम बना पाओ। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप चैनल पे नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा इस पे आप क्लिक कर देना दोस्तों। साथ ही साथ बेल आइकन पे यहाँ पे क्लिक करने के बाद ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको आप सेलेक्ट कर लेना। इससे क्या होगा कि आने वाले मैचेस का अगला वीडियो मैं जैसे अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। दोस्तों अगर स्टेट्स पसंद आते हैं तो वीडियो को एक लाइक करके हमें मोटिवेट जरूर करना, क्योंकि आपका एक लाइक से हमें काफी सपोर्ट मिलता है दोस्तों, तो लाइक करके हमें सपोर्ट जरूर करना। और सबसे जरूरी बात है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। यहां पे आपको एक एरो का बटन दिख रहा होगा, जैसे दोस्तों इस एरो का बटन पे आप क्लिक करेंगे तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, जिसमें अगर आप देखते हैं दोस्तों तो यहां पे छब्बीस हजार से भी अधिक यूजर ने ज्वाइन कर लिया है। दोस्तों अगर आप ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की फाइनल टीम पाना चाहते हो लाइनअप आने के बाद, तो इस ग्रुप को बिल्कुल ही मिस मत करना, क्योंकि फाइनल टीम आपको यहीं पे मिलेगा। दोस्तों जैसे ही यहाँ पे मैं अभी आपको दोनों ही टीमों के सारे खिलाड़ियों का बैटिंग ऑर्डर के साथ स्टेट्स प्रोवाइड करूंगा, साथ ही साथ एक टीम तैयार करेंगे जो ऑलमोस्ट फाइनल टीम रहता है, लेकिन फिर भी अगर एक से दो चेंजेस होता है तो वही टीम आपको अपडेट करने के बाद इस ग्रुप में प्रोवाइड कर दिया जाता है। तो फाइनल अपडेट के लिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लेना, इसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग यहाँ पे स्टेट्स की ओर आगे बढ़ते हैं दोस्तों। I hope आपने ज्वाइन कर लिया हो। तो दोस्तों शुरुआत करेंगे हम लोग सबसे पहले मैच वेन्यू से। तो इस सीरीज के सारे मैचेस एक ही ग्राउंड पे हो रहे हैं, आपको पता ही होगा दोस्तों। और यहाँ का अगर आप पिच देखोगे तो बैट्समैन को काफी बढ़िया अधिक सपोर्ट मिल रहा है दोस्तों, बैटिंग फ्रेंडली पिच आप देख सकते हैं। लेकिन बॉलर्स में बात करें दोस्तों, यहाँ पे पेस बॉलर्स को काफी बढ़िया सपोर्ट मिल रहा है, तो अगर अपने टीम में चाहो तो बॉलर्स में से पेस बॉलर को अपने टीम में ले सकते हैं। टोटल अभी तक इस, इस ग्राउंड पर अगर आप देखोगे तो चवालीस मैचेस यहाँ पे खेल चुका है, जिसमें से सत्ताईस मैचेस पहले बैटिंग करने वाले टीम ने जीता है और सेकंड बैटिंग करने वाले सत्रह मैचेस जीते हैं। तो इससे ये तो पता चलता है कि कोई भी टीम अगर यहाँ पे टॉस जीतता है तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे बैटिंग करने का निर्णय ले सकता है, क्योंकि जो भी टीम यहाँ पे पहले बल्लेबाजी की है उनको जीतने के ज्यादा चांसेस रहा है।
बाकी अगर आप देखोगे दोस्तों यहाँ पे एएमडी के मैचेस के बारे में तो पूरी सीरीज में दोस्तों इन्होंने मात्र दो मैचेस विन करा है, आप देख सकते हैं। बाकी के सारे मैचेस अभी तक लॉस करते हुए आ रहे हैं। लेकिन वहीं अगर CYM की टीम की बात करेंगे तो CYM की टीम मात्र दो मैचेस लॉस किए और बाकी के सारे मैचेस विन करा है। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पे CYM के जो टीम है कितना स्ट्रांग रहेगा और यहाँ पे इससे ये तो पता चलता है कि CYM के जो टीम है इससे आप मैक्सिमम खिलाड़ी को अपने टीम में ले सकते हो। तो दोस्तों इस टीम से हम लोग मैक्सिमम खिलाड़ी को अपने टीम में ट्राई करेंगे, छह से सात खिलाड़ी को अपने टीम में ट्राई करेंगे। तो चलिए अब जानते हैं कि इस सीरीज के खेले गए मैच में कौन से खिलाड़ी ओपन कर रहे हैं। दोस्तों यहाँ पे पृथ्वीराज देवल की बात करेंगे तो इस, इस टीम की तरफ से आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। दोस्तों स्टार्टिंग के कई मैच में बंदा फ्लॉप रहने के बाद अगर टोटल इनका स्कोर देखोगे पूरे टूर्नामेंट में तो वन रन अभी तक बनाए हुए हैं। दोस्तों कई मैचेस में इन्होंने काफी बढ़िया खेला है, लेकिन बाकी अगर आप देखोगे तो ज्यादा मैचेस में बंदा फ्लॉप भी रहे हैं, तो ये चीज ध्यान में रखना। बाकी विकेट कीपरिंग में नजर आएंगे तो इनको अपने टीम में ले सकते हो। बाकी अगर बात करेंगे श्रीकांत के बारे में तो पूरी सीरीज में इन्होंने अठहत्तर रन स्कोर कराया अभी तक। फर्स्ट राउंड का खिलाड़ी है, पहले मैच में सत्रह रन बनाए दोस्तों, फिर यहाँ पे दस रन बनाए, फिर बारह रन, कई मैच में बंदा फ्लॉप रहा है, इनको भी फिलहाल ड्रॉप करेंगे। बाकी जो हाई इंपॉर्टेंट रहने वाले आप यहाँ पे देख सकते हैं विमल, जो कि कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए इस बंदे को अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। दोस्तों अगर इनका स्टेट्स देखोगे पूरे सीरीज में तो यहाँ पे ओपन करते हुए पहले मैच में अट्ठाईस रन बना के एक विकेट निकाले, फिर चार रन बना के दो विकेट, फिर तीन विकेट, फिर सोलह रन बना के दो विकेट। पूरे टूर्नामेंट में देखोगे तो काफी बढ़िया इन्होंने खेला है और अभी तक दो सौ रन बना के बारह विकेट निकाल चुके हैं। दोस्तों दो ओवर कंफर्म गेंदबाजी करते हुए देखेंगे विमल कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए बेस्ट रहेगा, आप याद रखना दोस्तों। आगे चलकर हम लोग जो टीम क्रिएट करेंगे इनको कैप्टनसी के लिए भी लेंगे। बाकी हितेश की बात करेंगे तो पूरे सीरीज में इन्होंने यहाँ पे 143 रन स्कोर कराए, छह विकेट निकाले हैं, दो ओवर कंप्लीट गेंदबाजी करते हुए दी जाएंगे। टीम के मिडल ऑर्डर का बैट्समैन है और अभी तक इस सीरीज में काफी बढ़िया इन्होंने खेला हुआ है। बीस रन बना के दो विकेट, यहाँ पे एक विकेट, फिर यहाँ पे फ्लॉप रहे थे, फिर देख सकते हो अच्छे खासे परफॉर्म किया है, तो इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट्स दे सकते हैं दोस्तों। बाकी शुरभ की बात करेंगे तो पूरे सीरीज में इन्होंने संतावन रन बनाए, दो विकेट निकाले, दो बार यहाँ पे गेंदबाजी तो करते हैं, लेकिन अभी तक देखोगे तो कोई बड़ा यहाँ पे इनके बल्ले से ना स्कोर देखने को मिला है, ना यहाँ पे कुछ खास विकेट भी निकाले देख सकते हैं दोस्तों। दो बार गेंदबाजी कर रहे हैं और पूरी सीरीज में देखोगे तो मात्र दो विकेट मिला है और बाकी के सारे मैच में बंदा फ्लॉप रहा है, तो सौरभ को यहाँ पे ड्रॉप करते हुए चलेंगे। विनोद की बात करेंगे, टीम का सेकंड राउंड का बल्लेबाज है दोस्तों, इनका भी अभी तक इस सीरीज में कोई बड़ा स्कोर रहा नहीं, इनको भी ड्रॉप करेंगे। देख सकते हैं हर एक मैच में दो से चार रन पांच रन बनाए हैं, तो इनको भी ड्रॉप करो। ये दो ओवर बॉलिंग कर रहे हैं दोस्तों, अभी तक पूरे सीरीज में देखोगे तो एक एक विकेट इन्होंने निकाला हुआ है। वहीं राहुल शुक्ला के बारे में बात करेंगे तो ये भी एक ओवर गेंदबाजी किए हैं और पहले मैच में एक विकेट, फिर यहाँ पे लगातार फ्लॉप रहे थे, फिर तीन विकेट, फिर एक विकेट निकाले। ज्यादा मैचेस खेले नहीं है और पूरे टोटल देखोगे तो अभी तक इनको दोस्तों यहाँ पे पांच विकेट मिला है पूरे सीरीज में। तो ये चीज याद रखना, अगर खेलते हैं तो गेंदबाजी करते हुए आपको दिख जाएंगे। पंकज के बारे में बात करेंगे तो पूरी सीरीज में इन्होंने एक सौ तैंतीस रन स्कोर कराए, चार विकेट इन्होंने निकाले हैं। टीम का थर्ड डाउन का बल्लेबाज है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करते हुए दिखेंगे दोस्तों। यहाँ पे दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करेंगे तो इनको जरूर ट्राई करना अपने टीम में, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। आकाश वर्मा की बात करेंगे तो इनका भी स्टेट्स मुझे कुछ खास होने लग रहा है, इनको ड्रॉप करेंगे। प्रिंस राय की बात करेंगे, दो ओवर गेंदबाजी कर रहे हैं दोस्तों, पहले मैच में एक विकेट फिर दो विकेट निकाले, अभी तक पूरी सीरीज में अच्छे खासे यहाँ पे बॉलिंग करा है, लेकिन अगर आप देखोगे दोस्तों तो इनको भी कुछ खास विकेट अभी तक मिले नहीं है। पहले मैच में एक विकेट, दो विकेट यहाँ पे, फिर लास्ट के यहाँ पे देखोगे तो चार विकेट निकाले हैं, यानी कि यहाँ पे सात विकेट, यहाँ पे छह सात विकेट निकाले, गेंदबाजी करेंगे, इनको अपना टीम में लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं।
बाकी इन दोनों का यहाँ पे अगर आप देखो लास्ट के जो यहाँ पे चार खिलाड़ी आपको नजर आ रहा होगा, चारों के चारों दोस्तों अगर आप देखोगे ज़्यादा मैचेस खेले नहीं है और चारों का स्टेट्स देख सकते हैं। मेरे हिसाब से आप ड्रॉप करते हुए चलो, कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं पूरे टूर्नामेंट में। तो दोस्तों ये है स्टेट्स यहाँ पे दोस्तों एएमडी के टीम के, लेकिन CYM के टीम की बात करेंगे तो दोस्तों CYM के टीम की तरफ से अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जिसन सरवार ओपन करते हुए नजर आएंगे। पहले मैच में देखोगे तो आठ रन फिर सोलह रन, पूरे सीरीज में उन्होंने अच्छे खासे बल्लेबाजी किया है और पूरे टूर्नामेंट में टोटल एक सौ सत्रह रन उन्होंने स्कोर करा है दोस्तों। तो एज ए ओपनर बल्लेबाज अपने टीम में ले सकते हैं, एक बड़ा पारी खेल सकता है, ओपन करेंगे तो ये चीज ध्यान रखना। हमजा रहमान की बात करेंगे तो पहले मैच में बैटिंग बॉलिंग से फ्लॉप रहा है, फिर यहाँ पे बैटिंग बॉलिंग से फ्लॉप, फिर यहाँ पे तेरह रन बना के एक विकेट, फिर यहाँ पे तैंतीस रन बनाए हैं। ये भी टीम के टॉप पे बल्लेबाजी करते हुए दिख जाएंगे। मेहरन खान की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे टू रन टोटल इन्होंने स्कोर करा है पूरी सीरीज में, बहुत ही शानदार बल्लेबाजी है। कई मैचेस में इन्होंने हाफ सेंचुरी जड़ा, आप देख सकते हैं 64 रन दोस्तों यहाँ पे बहुत ही अच्छे खासे बल्लेबाजी करते हुए नजर आए थे कई मैचेस में और टोटल 295 रन स्कोर करा है। तो इनको अपना टीम में जरूर ट्राई करना, जो बहुत ही हार्ड हिटर बल्लेबाज है। वहीं अगर बात करें गुरुसेवक सिंह के बारे में तो इन्होंने भी अभी तक पूरी सीरीज में 284 रन स्कोर करा है, आठ विकेट निकाले, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए बेस्ट रहेगा। टीम का सेकंड राउंड पे बल्लेबाजी कर रहे हैं, कई मैच में फर्स्ट राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए दिख रहे हैं, दो बार कंप्लीट बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी अपने टीम में आप इनको ले सकते हैं, जो अच्छे बल्लेबाज है दोस्तों। बाकी गुरदीप शर्मा के बारे में बात करेंगे, ये भी दो बार गेंदबाजी करेंगे, पहले मैच में फ्लॉप रहे थे, कई मैच में बंदा फ्लॉप नजर आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे बॉलिंग करते हुए आपको दिख जाएंगे कंप्लीट ओवर, तो एज ए बॉलर आप इनको ट्राई कर सकते हो। विकेट लेने के भी चांसेस काफी ज्यादा है क्योंकि कंप्लीट ओवर बॉलिंग करेंगे। वहीं वकार अली की बात करेंगे दोस्तों, ये भी दो बार गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे, पहले मैच में दो विकेट, फिर एक विकेट, फिर चार विकेट, देख सकते हैं इन्होंने भी काफी बढ़िया इस सीरीज में विकेट निकाले हैं। तो एज ए बॉलर अगर आप चाहो तो ले सकते हो, जो अच्छे बॉलिंग करते हुए आपको दिख जाएंगे दोस्तों। लेकिन लगातार यहाँ पे अगर आप देखोगे तो छह से सात मैच में बंदा फ्लॉप रहा है लगातार, यही कारण है कि काफी कम लोग इनको अपने टीम में ट्राई कर रहे हैं। वही लखविंदर सिंह की बात करेंगे दोस्तों, पूरे टूर्नामेंट में इन्होंने 21 रन बना के 19 विकेट निकाले हैं। ये जो बंदा है ना दोस्तों, जिस प्रकार बॉलिंग कर रहा है आप समझ सकते हैं, दो बार कंप्लीट बॉलिंग कर रहे करते हुए नजर आएंगे, 19 विकेट निकाले पूरे टूर्नामेंट में, हाईएस्ट विकेट टेकर बॉलर है, तीन तीन विकेट एक एक मैचेस में लेते हुए आ रहे हैं, देख सकते हो स्टेट्स पूरे टूर्नामेंट का, बहुत ही शानदार बल्लेबाज है, अपने टीम में जरूर ट्राई करना। बाकी दोस्तों इनके बारे में बात की जाए, पूरे सीरीज में इन्होंने यहाँ पे दो सौ इकसठ रन स्कोर कराए, ये बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट रहेंगे दोस्तों, जो टीम का थर्ड राउंड का बल्लेबाज है और लास्ट मैच में हाफ सेंचुरी भी जड़ा है, तो कहीं ना कहीं एज ए बैट्समैन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। बाकी मुर्तजा यामिन की बात करेंगे तो दोस्तों पूरे सीरीज में इन्होंने अभी तक नौ विकेट निकाले, ये भी दो बार आपको गेंदबाजी करते हुए दी जाएंगे, एज ए बैट्समैन को ट्राई कर सकते हैं, जो टीम के बहुत ही शानदार बल्लेबाज है। बाकी यहाँ पे गेंदबाज है दोस्तों जो आपको कंप्लीट ओवर करते हुए दिख जाएंगे बॉलिंग। इनके साथ आपको यहाँ पे ये भी साथ साथ में यहाँ पे बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, यहाँ पे इनके तरह ये बहुत ही शानदार बॉलिंग करते हैं, तो बिल्कुल ले सकते हो। हालांकि एक दो मैच में फ्लॉप रहा है, यही कारण है कि लोग इनको थोड़ा ड्रॉप कर रहे हैं। बाकी बात करेंगे स्कॉट एस्टन के बारे में, तो ये आपको विकेट कीपिंग में नजर आएंगे, पूरे सीरीज में एक सौ पच्चीस रन स्कोर करा है, लेट बैटिंग करते हैं, यही कारण इनको काफी लोग ड्रॉप कर रहा है। बाकी इनका स्टेट्स कुछ खास नहीं, दो मैच खेले हैं, दोनों मैच में देखोगे एक मैच में एक विकेट, दूसरा मैच है फ्लॉप। तेजविंदर सिंह दो, दो मैच खेले हैं, टोटल तीन विकेट निकाले हैं, ये फ्लॉप रहे हैं दोस्तों। यहाँ पे अबू की बात करेंगे तो दो बार गेंदबाजी की है पूरी सीरीज में, अगर आप देखोगे तो पहले मैच है फ्लॉप, फिर दो विकेट, फिर दो विकेट कंटिन्यू, इनको काफी बढ़िया परफॉर्मेंस करते हुए नजर आए, तो इनको ले सकते हैं। बाकी इनको ड्रॉप करेंगे, इनका स्टेट्स कुछ खास नहीं, इनको भी ड्रॉप करते हुए चलेंगे।
मोहम्मद हसन की बात करेंगे तो चार नंबर पे बल्लेबाजी करते हुए पहले मैच में एक रन, फिर छह रन, फिर चौबीस रन, फिर यहाँ पे लास्ट के तीन चार मैचेस भी फ्लॉप रहे, तो इनको भी मेरे हिसाब से ड्रॉप करते हुए चलो। जो खेले तो टॉप में है लेकिन पूरी सीरीज में ये बंदा फ्लॉप रहा है। तो दोस्तों ये था जानकारी इस मैच से रिलेटेड सारे खिलाड़ियों का अभी तक जितने मैचेस खेले हैं बैटिंग ऑर्डर के साथ आपने देखा। उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो से इस मैच के लिए काफी कुछ हेल्प मिला होगा। बाकी दोस्तों अगर जरा भी हेल्प मिला है तो एक लाइक करके हमें मोटिवेट जरूर करना दोस्तों, क्योंकि आपका एक लाइक हमें काफी सपोर्ट करता है। और जिसने दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, चैनल को सब्सक्राइब करके हमें दोस्तों हमें मोटिवेट जरूर करना, और आपका एक लाइक और सब्सक्राइब हमें काफ़ी मोटिवेशन देता है, तो दोस्तों सपोर्ट जरूर करना। बाकी चलिए हम लोग इसके बेसिस पे एक बेहतरीन टीम की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों शुरुआत करेंगे हम लोग सबसे पहले विकेट कीपर से, जो आज आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। यहाँ ये टॉप पे बल्लेबाजी करेंगे, मैंने आपको क्लियर बताया वीडियो के अंदर दोस्तों, इनका टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे। देखो एस असिस्टेंट को ट्राई करना पड़ रहा है, हालांकि ये भी आपको अच्छे खासे बल्लेबाजी करते हुए दिख जाएंगे। लास्ट मैच में तीस रन प्लस रन स्कोर कराया है, आपको पता ही होगा, तीस रन से भी अधिक स्कोर कराया इन्होंने। इन दोनों को ट्राई करते हुए चलेंगे। टॉप ऑर्डर का बैट्समैन तो थोड़ा सा क्रेडिट इशू आ रहा आएगा दोस्तों इस मैच में, थोड़ा सा आपको भी यहाँ एडजस्ट करना होगा, क्योंकि ऑलराउंडर में अगर आप देखोगे चार से पांच इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, लेकिन क्रेडिट इशू के कारण नहीं ले पा रहे हैं। ये चीज आपको थोड़ा ध्यान में देना होगा। बाकी बात करेंगे दोस्तों बैटिंग के बारे में, तो दोस्तों मैंने यहाँ पे तीन बैट्समैन को ले रखा है। एम खान जो है ना दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहेगा, आपको पता होगा टीम के काफी बढ़िया खिलाड़ी है, कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए भी आप ले सकते हैं। देखो डब्ल्यू एल को लेना तो चाहते हैं, लेकिन अगर आप देखोगे क्रेडिट इशू की वजह से नहीं ले पा रहे, इनका नाइन है दोस्तों, और इन दोनों का देखोगे तो eight point five, eight point five है, जिस वजह से इनको लेना पड़ रहा है। हालांकि जी शर्मा भी अच्छे खासे खेल रहे हैं, इनको अपने टीम में लेते हुए चलेंगे। क्रेडिट आपने भी देखा है, थोड़ा सा अगर आप चेंज करना चाहते हैं अपने हिसाब से एक दो खिलाड़ी को अगर आप यहाँ पे चेंज करना चाहते हैं तो बिल्कुल अपने हिसाब से एक परफेक्ट टीम क्रिएट कर सकते हो। आपने भी स्टेट्स देखा है सारे खिलाड़ियों का। लेकिन अगर बात करेंगे दोस्तों ऑलराउंडर के बारे में, तो मैंने यहाँ पे तीन ऑलराउंडर को ले रखा है, जिसमें से एएमडी के टीम की तरफ से ये बहुत ही हार्ड हिटर बल्लेबाज है, कैप्टनसी के लिए ट्राई करेंगे, अभी तक बहुत ही शानदार बल्लेबाजी करते हुए दिखे हैं। एम खान को लेते हुए चलेंगे तो जी सिंह वाइस कैप्टनसी के लिए सबसे महत्वपूर्ण खिलाड़ी रहेंगे। बाकी अगर आप देखोगे तो इनको लेने का बहुत ज़्यादा दोस्तों यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, लेकिन ले नहीं पा रहे हैं यहाँ पे क्रेडिट इशू की वजह से। लेकिन अगर आप यहाँ पे ट्राई करना चाहते हैं दोस्तों अपने हिसाब से, अगर यहाँ पे थोड़ा बहुत चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। लेकिन बॉलिंग की बात करेंगे ना तो यहाँ पे तीन बॉलर को मैंने लिया हुआ है, जो आपको कंप्लीट आपको दो दो ओवर गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। एल सिंह टीम के मेन बॉलर है, हाईएस्ट विकेट टेकर बॉलर है, उन्नीस विकेट निकाले, आपको पता ही होगा, बहुत ही हार्ड हिटर बॉलर है दोस्तों, इनको ट्राई करते हुए चलेंगे। पी परवेज को ट्राई करते हुए चलेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट बॉलर है दोस्तों। यहाँ पे यहाँ पे पी राय को ट्राई करते हुए चलेंगे, ये भी टीम के मेन गेंदबाज है। बाकी अगर आप चाहो तो इनको भी एज ए बॉलर ले सकते हो, ये भी टीम के काफी बढ़िया गेंदबाज है, सबका क्रेडिट एट पॉइंट फाइव है। बाकी आप चेंज करना चाहते हैं अपने हिसाब से कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे देखोगे तो जिनका हाई है देख सकते हैं यहाँ पे एम यामीन जो कि अच्छे खासे बॉलिंग करते हैं, लेकिन क्रेडिट हाई होने की वजह से नहीं ले पा रहे हैं। लेकिन कैप्टनसी की बात करेंगे तो मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था कैप्टनसी के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा और वाइस कैप्टनसी के लिए इनको अपने टीम में लेते हुए चल रहे हैं। और अगर आप चाहें तो एल सिंह के साथ भी जा सकते हो, जब अभी तक पूरे टूर्नामेंट में उन्नीस विकेट निकाला है, आपको पता ही होगा, तो ये भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन रहेगा। बाकी मेरे हिसाब से अगर यहाँ पे टीम प्रीव्यू देखो तो कुछ इस प्रकार का है। दोस्तों इस टीम को आप सेव करके रख लें, यहाँ पे अगर कोई भी चेंजेस होता है लाइन अप आने के बाद एक दो खिलाड़ी, तो वही टीम आपको अपडेट करने के बाद हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट भी मिल जाएगा। बाकी दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद।